जय हिंद दोस्तों, siwan discussion group में आपका स्वागत है। तो आज की वीडियो में हम देखेंगे कि फरवरी में जितने भी फॉर्म ऑनलाइन होने वाले हैं, सरकारी जॉब वाला जितना भी फॉर्म भराने वाले हैं, सबको हम डिटेल्स बताएंगे कि कब तक फॉर्म भराएगा, क्या क्राइटेरिया है, कौन-कौन लोग फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। तो जितने भी फरवरी महीन मंथ का जितनी भी महत्वपूर्ण वैकेंसी है उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो अगर हमारे चैनल पर नए होंगे तो इसको सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, ठीक है। तो देखिए इस वीडियो में हम चार वैकेंसी के बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो जो फरवरी का बहुत ही महत्वपूर्ण वैकेंसी रहने वाला है और अच्छा खासा सैलरी रहने वाला है, उस पोस्ट के बारे में हम बात करेंगे। तो क्योंकि क्या होता है कि बहुत लोग होते हैं ना कि जानकारी के अभाव में फॉर्म नहीं भर पाते हैं, छूट जाता है, ठीक है। तो आप वीडियो को देखिए, पूरा देखिए, आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगी। तो चलिए हम पहला जो है बात कर लेते हैं selection post, SSC selection post phase twelfth का, फेज ट्वेल्थ का वैकेंसी है। तो ऑनलाइन स्टार्ट कब से हो रहा है? तो एक फरवरी दो हज़ार चौबीस से आपका ऑनलाइन स्टार्ट हो, होगा, यानी कि आज से ही आपका फॉर्म भरना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। और लास्ट जो डेट है आपका फॉर्म भरने का अट्ठाईस फरवरी तक है, ठीक है। चलिए एग्जाम डेट आपका, यानी एग्जाम जो होगा छः सात और आठ, यानी छः से आ-, छः से आठ मई तक दो हज़ार चौबीस में आपका एग्जाम हो जाएगा, ठीक है। फी आपका you R, O B C और ई डब्ल्यू एस के लिए सौ रुपये लगेगा, एस सी, एस टी और फीमेल के लिए एक भी रुपया नहीं लगेगा। एज आपका अठारह से तीस, एज कितना रहने वाला है? अठारह से तीस जिनका एज है वो लोग इस फॉर्म को भर सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं हम योग्यता, कि आपका इसमें योग्यता क्या चाहिए। तो सबसे पहले देख लीजिए इसमें टोटल पोस्ट कितना रहने वाला है इस बार। तो इस बार आपका छः हज़ार से ज़्यादा पोस्ट रहने वाला है सिलेक्शन पोस्ट में, ठीक है। ऐसे ही सिलेक्शन, इसके पहले आपका तिरपन सौ पोस्ट था, ठीक है। इसके पहले कितना था? तिरपन सौ था। तो अभी इसमें बढ़ाया जाएगा, ठीक है। इसमें मतलब समझिए कि छः हज़ार के करीब आपका वैकेंसी रहने वाला है इस बार। तो समझिए कि वैकेंसी भी अच्छा खासा रहेगा। और देखिए कौन कौन लोग फॉर्म भर सकते हैं, आपका क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, जो टेंथ की हैं वो लोग भर सकते हैं, ट्वेल्थ वाला भी भर सकते हैं और ग्रेजुएशन जो कि है वो लोग भर सकते हैं, ठीक है। क्योंकि यह तीनों प्रकार का वैकेंसी आता है, टेंथ पर भी आता है, ट्वेल्थ पर भी आता है और ग्रेजुएशन पर भी आता है, ठीक है। तो तीनों का अलग अलग पे स्केल रहता है। तो आपका जो टेंथ किए हैं, ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन तीनों लोग फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। तो आपका बेसिक जानकारी है। और अगर चाहते हैं कि इसका आपको डिटेल्स आपको जानकारी चाहिए तो वीडियो में कमेंट बॉक्स में जरूर कीजिएगा, ठीक है, आपको हम डाल देंगे। तो चलिए अभी आपका बेसिक जानकारी बता दिया, ठीक है। तो पहला हुआ, अब देखते हैं फरवरी का दो हज़ार, ए, फरवरी दो हज़ार चौबीस का जो सेकेंड वैकेंसी आपका है, बहुत बड़ी वैकेंसी है रेलवे एएलपी का। रेलवे एएलपी का जो इसमें काफ़ी ज़्यादा प्रोटेस्ट भी चल रहा है सब लोग, तो इसके बारे में हम बात कर लेते हैं। देखिए इसमें टोटल पोस्ट कितना है, तो छप्पन से छियानवे पोस्ट है, छप्पन से छियानवे पोस्ट है, ठीक है। और आपका इसमें फॉर्म भरने में फ़ी कितना लगेगा, तो you R, O B C और ई डब्ल्यू एस के लिए पाँच सौ रुपये फ़ी लगेगा। S C, S T, P H और फीमेल के लिए कितना, ढाई सौ लगेगा, ठीक है। फ़ी का वैकेंसी ए एल पी का है, असिस्टेंट लोको पायलट का है, ठीक है। देखिए ऑनलाइन स्टार्ट कब से हुआ है, तो ऑनलाइन आपका बीस जनवरी से स्टार्ट हो गया है और लास्ट डेट आपका उन्नीस फरवरी तक है, ठीक है। उन्नीस फरवरी दो हज़ार चौबीस तक ले इसका मतलब फॉर्म भराएगा, ठीक है। एज की हम बात कर ले तो एज आपका मिनिमम अठारह और मैक्सिमम कितना होना चाहिए, तैंतीस होना चाहिए, ठीक है। अगर आप ओबीसी बिलोंग करते हैं, ओबीसी तो आपको तीन साल का छूट यानी कि छत्तीस साल, तीन साल का छूट मिलेगा। और एस सी एस टी है तो पाँच साल का छूट मिलेगा, यानी कि एस सी एस टी के लिए मैक्सिमम उम्र अड़तीस वर्ष, ठीक है। योग्यता आपका क्या चाहिए तो tenth plus I T I, जो लोग I T I किए हैं किसी भी ट्रेड से तो इस फॉर्म को भर सकते हैं, ठीक है। तो ये रहा रेलवे एल पी का, ठीक है, रेलवे एल पी। अगला हम देखते हैं तीसरा वैकेंसी, जो बिहार का सबसे बड़ी वैकेंसी है, बिहार का सबसे बड़ी वैकेंसी है बिहार विधानसभा सचिवालय की वैकेंसी है। इसमें टोटल पोस्ट की हम बात करें तो 109 पोस्ट है, ठीक है। और देखिए यह लेवल सात का जॉब है, इसमें सैलरी हम बता दें तो सैलरी आपका सत्तर हज़ार प्लस सैलरी रहने वाला है इसका, ठीक है। बहुत ही बेहतरीन वैकेंसी है। और देखिए यह आपका इसमें पाँच छः पोस्ट है, जैसे हम जूनियर क्लर्क है, लाइब्रेरी अटेंडेंट है, ऑफिस अटेंडेंट है और लाइब्रेरी का है, ठीक है, और एएसओ का भी है, ठीक है। इसमें लेवल वन से लेकर और लेवल सात तक आपका वैकेंसी है। तो समझिए कि बहुत अच्छी वैकेंसी है आपका, 109 पोस्ट है, ठीक है। तो चलिए हम देख लेते हैं ऑनलाइन का। ऑनलाइन का लास्ट डेट आपका पंद्रह फरवरी, ठीक है, यानी पंद्रह फरवरी तक इसका लास्ट डेट है फॉर्म भरने का। तो जो लोग फॉर्म को नहीं भरे हैं जाकर भर लीजिएगा। इसको हम पूरा चर्चा कर लेते हैं। फी देखिए, जूनियर क्लर्क, लाइब्रेरी अटेंडेंट और ऑफिस अटेंडेंट का फी कितना लगेगा तो you R O B C के लिए चार सौ रुपये लगेगा, ठीक है। और अदर जो स्टेट से भरेंगे, दूसरे स्टेट जैसे बिहार का फॉर्म है तो बिहार के अलावा अगर दूसरे स्टेट वाला फॉर्म भरेंगे, यूपी बंगाल जो भी फॉर्म भरेंगे तो उनका चार सौ रुपये यानी कि बिहार में जनरल में काउंट होंगे, ठीक है। चलिए एस सी एस टी और पी एच फीमेल के लिए कितना लगेगा, एक सौ पचास रुपये लगेगा, ठीक है। और देखिए इसके अलावा मतलब इसके अलावा अदर जो पोस्ट है, अदर पोस्ट के लिए you R O B C और ई डब्ल्यू एस के लिए छः सौ रुपये लगेगा और बाकी S C S T P H महिलाओं के लिए एक सौ पचास रुपया लगेगा, ठीक है। इसमें देखिए पाँच छः पोस्ट है। आप देख लीजिए इसमें योग्यता का हम बात कर लें, योग्यता तो योग्यता आपका इसमें भी टेंथ पर भी है, जो लाइब्रेरी अटेंडेंट है जो टेंथ पे है, ठीक है, और जूनियर क्लर्क का ट्वेल्थ पे है और बाकी एएसओ का जो है वह ग्रेजुएशन पे है, ठीक है, यानी कि टेंथ ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन दोनों पर है। जो टेंथ पे भराएगा वह लेवल वन का होगा, ठीक है, जो ट्वेल्थ पे भराएगा लेवल टू का होगा और जो ग्रेजुएशन में भराएगा वह लेवल सात का होगा, ठीक है। तो इस बात को ध्यान रखिएगा। ग्रेजुएशन पे पोस्ट मतलब टोटल एक सौ नौ पोस्ट है, टेंथ वाले भर सकते हैं, ट्वेल्थ वाले और ग्रेजुएशन तीनों लोग फॉर्म को भर सकते हैं, ठीक है। अच्छी खासी वैकेंसी है, इसको आप जरूर भरिएगा, ठीक है। और जितना पोस्ट हम बता रहे हैं सबको, अगर जितना भी पोस्ट हम बता रहे हैं सबका details video siwan discussion group के वीडियो में अवेलेबल है, ठीक है। जाइए, अगर आप इसका देखना चाहते हैं बिहार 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 विधानसभा, इसका भी हम पूरा डिटेल्स बता दिए हैं, यानी किसका जैसे सबका डिटेल्स बता दिए हैं, ठीक है, ए एल पी का भी बता दिए हैं, ठीक है। चलिए अब देखते हैं यहाँ पे N I A C N I A C L, ठीक है, new India insurance insurance company limited का जो फॉर्म आया है 2024 का, ठीक है। तो इसमें देख लेते हैं क्या योग्यता है, पोस्ट कितना है। तो देखिए टोटल पोस्ट कितना है, तो टोटल वैकेंसी आपका 300 है, ठीक है, 300 है। और फी की हम बात कर ले, फी फी तो you R O B C और ई डब्ल्यू एस के लिए आपका आठ सौ पचास रुपये लगेगा, S C S T P H और फीमेल के लिए सौ रुपये लगेगा, ठीक है। और ऑनलाइन स्टार्ट कब से होगा? नहीं, आज से एक फरवरी से स्टार्ट होगा और लास्ट डेट आपका ऑनलाइन का पंद्रह फरवरी, ठीक है, दो हज़ार चौबीस। एग्जाम डेट आपका दो मार्च दो हज़ार चौबीस को, यानी कि मार्च में आपका एग्जाम हो जाएगा, ठीक है, दो महीने के अंदर आपका एग्जाम हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए एज आपका, एज आपका मिनिमम इक्कीस और मैक्सिमम तीस होना चाहिए और बाकी जो क्राइटेरिया छूट मिलेगा आपका caste wise O B C S C अलग। और योग्यता का हम बात करते हैं, इसमें ग्रेजुएशन है, जो लोग ग्रेजुएट है इस फॉर्म को भर सकते हैं, ठीक है। लेवल अच्छा खासा रहने वाला है, ठीक है। और साथ ही साथ देखिए इसमें, इसमें दो एग्जाम होगा, प्री और मेंस, ठीक है। और इसमें आपको एक और एग्जाम हो, जैसे आप जिस स्टेट से भरिएगा तो उसका लोकल लैंग्वेज पता होना चाहिए, ठीक है। तो चलिए आज के लिए इतना ही। जितना भी आपका फरवरी 2024 में जो चार पोस्ट बहुत अच्छी अच्छी वैकेंसी है उसके बारे में बता दिए। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक कीजिए, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ठीक है।